आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर थर्टीन जिसका नाम है Current Electricity. लास्ट जो हमने चैप्टर पढ़ा है, उस चैप्टर के अंदर हमने ऐसे चार्जेस के बारे में पढ़ा जो कि रेस्ट की हालत में पाए जाते हैं, यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स या फिर चार्जेस एट रेस्ट। इस चैप्टर के अंदर हम एक ऐसी चार्जेस की टाइप देखेंगे जो कि मोशन की हालत में है, यानी कि पहले हमने चार्जेस एट रेस्ट को स्टडी किया, अब हम चार्जेस एट मोशन को स्टडी करेंगे। तो जब कोई चार्जेस मोशन की हालत में होते हैं तो वो करंट प्रोड्यूस करते हैं और उस तरह की जो इलेक्ट्रिसिटी है या इलेक्ट्रिकल एनर्जी है उसको हम कहते हैं Current Electricity. इस चीज़ के बारे में यानी कि Current Electricity के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमारी जो ज़्यादातर प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस हैं आजकल वो सारी की सारी जो हैं वो इसी पे ही डिपेंड करती हैं। आजकल जो हम करंट इस्तेमाल कर रहे हैं वो असल में यही करंट है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। हमारे घरों में, कॉलेजेस में, ऑफिसेज़ के अंदर किसी भी जगह पे जो करंट इस्तेमाल होता है वो सारे का सारा करंट जो है वो असल में Current Electricity ही होता है। तो इसलिए चूँकि इसकी हर जगह पे जो है वो यूज़ होता है तो इसलिए इसकी डिमांड या इसकी एप्लीकेशंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो हम सबसे पहले जो है वो इलेक्ट्रिक करंट से स्टार्ट करेंगे कि इलेक्ट्रिक करंट जो है ये क्या होता है, और उसके बाद जो है वो हम ये देखेंगे कि इसके अंदर डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो क्या-क्या पाई जाती हैं। तो अपना पहला टॉपिक जो है वो इस चैप्टर का स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है इलेक्ट्रिक करंट। यानी कि सबसे पहले जिस चीज़ के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं हमें ये पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रिक करंट जो है ये क्या चीज़ होती है। फ़र्ज़ करें कि हमारे पास कोई भी एक रॉड है, लेट से ये एक मेटल का रॉड है और इसका हमने कुछ पोर्शन जो है वो कंसीडर कर लिया। इस मेटल के रॉड के अंदर जो है वो अगर हम डिटेल में देखें तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स या फ्री चार्जेस जो हैं वो पाए जाते हैं। अब फ़र्ज़ करें कि इसके अंदर डेल्टा क्यू चार्जेस जो हैं वो मूव कर रहे हैं और इन डेल्टा क्यू चार्जेस के मूव करने का टाइम जो है वो डेल्टा टी है। तो जितने टाइम डेल्टा टी के अंदर जितने चार्जेस इसके अंदर मूव करेंगे उसको हम कहेंगे इसका इलेक्ट्रिक करंट। तो इलेक्ट्रिक करंट जो है याद रखें, इसको हम शो करते हैं आई के निशान के साथ और इसका फार्मूला हमारे पास होता है rate of flow of charges, यानी कि delta Q divided by delta T. तो ये सिंपल सी जो है वो आपके पास एक टर्म है जो कि हमें यह बताती है कि किसी भी वायर के अंदर या किसी भी कंडक्टर के अंदर कितने टाइम के अंदर कितने चार्जेस जो हैं वो फ्लो कर रहे हैं। वो जो amount of flow of charges है या फिर rate of flow of charges है उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रिक करंट। तो इलेक्ट्रिक करंट जो है इसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि it is caused by the motion of charges and defined as the rate of flow of charges. तो ये हमारे पास जो है वो इसकी एक प्रॉपर सी जो है वो इलेक्ट्रिक करंट की डेफिनेशन है कि ये असल में चार्जेस की मोशन की वजह से प्रोड्यूस होता है और ये असल में होता क्या है कि it is the rate of flow of charges. Rate का मतलब होता है कि कितने टाइम के अंदर कितने चार्जेस जो हैं वो उसके अंदर से फ्लो कर रहे हैं। तो ये हमने जो है वो इलेक्ट्रिक करंट का बेसिक सी जो है वो डेफिनेशन लिख ली। अब इस इलेक्ट्रिक करंट की बेसिक डेफिनेशन से हम इसकी डिफरेंट चीज़ें जो हैं वो फाइंड कर सकते हैं। हमने ये देखा कि इलेक्ट्रिक करंट को आई से शो करते हैं और इसका फार्मूला होता है delta Q divided by delta T. हम यहाँ से इसका यूनिट भी निकाल सकते हैं। डेल्टा क्यू यानी कि चार्जेस का यूनिट होता है कूलम, डेल्टा टी यानी कि टाइम का यूनिट होता है सेकंड। तो इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट बनेगा कूलम्स पर सेकंड। और चूँकि इसका इस्तेमाल जो है वो रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा होता है तो हम उसको हर जगह पे कूलम पर सेकंड से कन्वीनियंटली नहीं लिख सकते, तो हम इसलिए इसको शो करते हैं एम्पेयर के साथ। एम्पेयर जो है ये एक साइंटिस्ट का नाम था जिसके नाम पे जो है वो करंट का यूनिट रखा गया है और इसको हम कैपिटल ए के साथ जो है वो डिनोट करते हैं। तो अगर आपसे पूछ, कोई पूछे कि what is the SI unit of current, तो आप ये बताएंगे कि करंट का जो एसआई यूनिट है वो क्या है, एम्पेयर है। यानी कि वन एम्पेयर किसके बराबर होता है, वन कूलम पर सेकंड के। वन एम्पेयर को हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि it is the rate of flow of one coulomb charges per unit second. मतलब अगर किसी भी वायर के अंदर से एक सेकंड के अंदर वन कूलम का चार्ज पास हो तो उसको हम कहते हैं कि उसका करंट जो है वो किसके बराबर है, वन एम्पेयर के। और वन एम्पेयर जो है ये काफ़ी लार्ज करंट होता है, तो हम इसके लिए जो है वो कुछ स्मॉलर यूनिट्स भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि मिली एम्पेयर है या फिर माइक्रो एम्पेयर है। वन मिली एम्पेयर होता है ten raise to power minus three amperes के बराबर और वन माइक्रो एम्पेयर होता है ten raise to power minus six amperes के बराबर। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने कुछ जगहों पे मिली एम्पेयर भी लिखा हुआ देखना है और कुछ जगहों पे माइक्रो एम्पेयर भी, लेकिन जो करंट का ऐसा यूनिट है वो क्या होता है, एम्पेयर होता है। अगर हम इसकी बात करें कि ये इसकी नेचर क्या है, तो डेल्टा क्यू यानी कि चार्जेस जो है ये भी स्केलर क्वांटिटी है, डेल्टा टी भी स्केलर क्वांटिटी है, तो इसका मतलब है कि जो करंट है ये भी क्या होगी, ये एक स्केलर क्वांटिटी होती है। तो देखिए हमने करंट की जो बेसिक चीज़ें हैं उनके बारे में देख लिया कि हमारे पास जितने भी करंट हैं उस करंट की डेफिनेशन क्या होती है कि it is the rate of flow of charges. इसका फार्मूला क्या होता है, delta Q divided by delta T. इसका यूनिट भी हमने फाइंड कर लिया, इसके सब मल्टीपल यूनिट्स भी निकाल लिए और ये भी पता लगा लिया कि ये स्केलर क्वांटिटी है या फिर वेक्टर क्वांटिटी है। अब देखें कि करंट की बात अगर हम करते हैं तो करंट होता है rate of flow of charges. Rate of flow of charges का क्या मतलब है कि जब किसी भी मीडियम के अंदर या किसी भी वायर के अंदर चार्जेस फ्लो करेंगे तो उसको हम कहेंगे कि इसके अंदर से करंट फ्लो कर रहा है। अब चार्जेस जो हैं ये खुद ब खुद फ्लो नहीं करते, बल्कि इनको लेके जाने के लिए किसी न किसी कैरियर की ज़रूरत पड़ती है, जिसको हम कहते हैं चार्ज कैरियर्स। अब ये चार्ज कैरियर्स जो हैं ये क्या चीज़ है? कैरियर्स का मतलब होता है लेके जाना, यानी कि कोई भी चीज़ जो है उसको कैरी करना। चार्ज कैरियर उन चीज़ को कहते हैं जो कि चार्जेस को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाती है। याद रखें डिफरेंट मीडियम्स के अंदर हमारे पास चार्ज कैरियर्स जो हैं वो भी डिफरेंट डिफरेंट पाए जाते हैं। जैसे अगर हम नंबर वन सबसे पहले मेटेलिक कंडक्टर्स की बात करें तो मेटेलिक कंडक्टर्स के केस में जो चार्ज कैरियर्स हैं वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। यानी कि अगर आपसे कोई पूछे कि मेटेलिक कंडक्टर्स के अंदर, जैसे ये हमने एग्जांपल ली थी, मेटेलिक कंडक्टर के अंदर यानी कि कोई भी मेटल से बना हुआ अगर कंडक्टर है तो उसके अंदर जो है वो चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं, यानी कि चार्जेस को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाने वाली कौन सी चीज़ है, तो वो क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स। नंबर टू, अगर हम बात करें गैसेस की, तो गैसेस के अंदर जो चार्ज कैरियर्स हैं वो क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स एंड आइंस। ये दोनों चीज़ें मिल के गैसेस के अंदर जो है वो चार्जेस को मूव करवाती हैं। और अगर हम किसी भी इलेक्ट्रोलाइट की बात करें, यानी कि इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन की बात करें, तो उसके अंदर जो पॉजिटिव एंड नेगेटिव आइंस हैं ये जो हैं ये चार्ज कैरियर्स का काम करते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास डिफरेंट सिचुएशंस के अंदर डिफरेंट तरह के चार्ज कैरियर्स जो हैं वो पाए जाते हैं। तो हमने साथ साथ ये भी देखना है कि उस मीडियम के अंदर या उस चीज़ के अंदर चार्जेस को लेके जाने वाली चीज़ कौन सी है। तो ये था आपके पास करंट के बारे में जो है वो बेसिक इन्फॉर्मेशन के करंट होता है rate of flow of charges. उसके बाद जो है वो करंट का फार्मूला, उसका यूनिट, उसकी नेचर के ये एक स्केलर क्वांटिटी होती है और साथ साथ हमने चार्ज कैरियर्स के बारे में देखा और डिफरेंट मीडियम्स के अंदर हमने ये भी देखा कि चार्ज कैरियर कौन कौन से पाए जाते हैं। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है direction of current. Direction of current का क्या मतलब है? करंट की सिमत, यानी कि करंट जो है वो किस डायरेक्शन में फ्लो करता है। इसमें देखें इंटरेस्टिंग बात ये है कि अभी हमने ये देखा कि करंट एक स्केलर क्वांटिटी है और स्केलर क्वांटिटी ऐसी होती है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड पाया जाता है, किसी भी तरह की कोई डायरेक्शन नहीं होती, नो डायरेक्शन। अगर देखें करंट की कोई डायरेक्शन नहीं होती तो फिर ये हमारा टॉपिक डायरेक्शन ऑफ करंट का जो है वो कैसे हो गया। ये एक बड़ी सोचने वाली और बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि करंट जो है ये होती स्केलर क्वांटिटी है, इसका सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती। लेकिन डायरेक्शन ऑफ करंट का टॉपिक जो है वो फिर कहाँ से आ गया? तो इसकी हम रीज़न देखेंगे कि करंट की स्केलर क्वांटिटी क्यों होती है और हम ये भी देखेंगे कि डायरेक्शन ऑफ करंट के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं। जितने भी अर्ली साइंटिस्ट थे यानी कि पुराने साइंटिस्ट थे, उनका ख्याल था कि करंट जो है वो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ मूव करता है। जैसे फ़र्ज़ करें कि ये हमारे पास कोई भी एक कंडक्टर है, इस कंडक्टर के साथ लेट से हमने वायर की मदद से एक बैटरी को अटैच कर दिया। ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है। जब हम यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस देंगे तो क्या होगा कि एक करंट जो है वो इसके अंदर इस्टेब्लिश होगा और करंट की डायरेक्शन आपको नज़र आ रही है कि ये पॉजिटिव टर्मिनल से स्टार्ट हो रहा है और नेगेटिव टर्मिनल की तरफ मूव कर रहा है। इस तरह का जो करंट होता है हमारे पास, इसको हम कहते हैं कन्वेंशनल करंट। कन्वेंशन का मतलब होता है रवायत, जो कि पुराने ज़माने से जो है वो चलता आए। लेकिन जब साइंटिस्ट ने मज़ीद जो है वो इसके ऊपर research की तो उनको ये पता चला कि करंट जो है असल में ये इलेक्ट्रॉन्स की वजह से होता है। जैसे कि अभी हमने ये देखा कि मेटेलिक कंडक्टर के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये फ़्लो करते हैं। अब इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो जाहिर सी बात है कि नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव करेंगे तो करंट की डायरेक्शन जो है वो रिवर्स हो गई, यानी कि नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ हो गई। इस तरह का जो करंट है इसको हम नाम देते हैं इलेक्ट्रॉनिक करंट का।
तो आप दोनों एग्जांपल्स के अंदर देख सकते हैं कि जो कन्वेंशनल करंट है उसकी डायरेक्शन है पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, और जो इलेक्ट्रॉनिक करंट है इसकी डायरेक्शन है नेगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ, यानी कि दोनों की डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट है। लेकिन अगर हम दोनों केसेस के अंदर मैग्नीट्यूड को देखें तो वो मैग्नीट्यूड जो है वो सेम ही रहेगा, यानी कि delta Q divided by delta T. तो जैसे हमने करंट की डेफिनेशन में पढ़ा था कि it is the rate of flow of charges, मतलब ये चीज़ पे डिपेंड करता है कि कितने चार्जेस कितने टाइम में फ़्लो कर रहे हैं। यहाँ पे इस डेफिनेशन के अंदर या फार्मूला के अंदर हरगिज़ ये चीज़ नहीं बताई गई कि डायरेक्शन जो है उस पर भी करंट डिपेंड करता है। तो याद रखें कि चाहे करंट पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ फ़्लो करे जैसे कि कन्वेंशनल साइंटिस्ट ने कहा था, या नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ फ़्लो करे जैसे कि एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक करंट होता है, ये उस चीज़ के ऊपर डिपेंड नहीं करता, बल्कि ये सिर्फ़ और सिर्फ किस पे डिपेंड करता है, मैग्नीट्यूड ऑफ चार्जेस पे और टाइम पे कि कितने टाइम के अंदर कितने चार्जेस जो हैं वो फ़्लो कर रहे हैं। इसीलिए हमारे पास डायरेक्शन ऑफ करंट जो है वो इम्पोर्टेंट नहीं होती, और इसीलिए करंट एक स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि चार्जेस भी स्केलर हैं, टाइम भी स्केलर है। तो जब हम एक स्केलर को स्केलर से डिवाइड करेंगे तो उसका आंसर भी क्या आएगा, स्केलर ही आएगा। तो इसीलिए किसी भी तरह से जो है वो करंट की डायरेक्शन जो है वो इम्पोर्टेंट नहीं होती। डायरेक्शन सिर्फ और सिर्फ आपको ये बताती है कि करंट किस तरफ से किस तरफ मूव कर रहा है, उसका करंट के मैग्नीट्यूड पे या क्वांटिटी के ऊपर किसी तरह का कोई असर नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारे पास जो है वो दो तरह के करंट्स आ जाते हैं। एक हमारे पास आता है सबसे पहले जिसको हम कहते हैं कन्वेंशनल करंट। तो कन्वेंशनल के बारे में जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक पुरानी टर्म है कि पुराने साइंटिस्ट ये समझते थे कि करंट जो है वो पॉजिटिव से नेगेटिव की टर्मिनल की तरफ मूव करता है, तो इसीलिए हम उसको कन्वेंशनल करंट कहते हैं। तो इसको हम जो है वो कैसे डिफाइन कर सकते हैं, the equivalent current which passes from a point at higher potential to a point at lower potential as if it is represented by Movement of positive charges. तो देखिए बड़ी सिंपल सी चीज़ है, उसने ये कहा कि वो इक्विवेलेंट करंट, इक्विवेलेंट का क्या मतलब है, जितना नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ फ्लो करेगा उतना ही पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ फ्लो करेगा। तो वो इक्विवेलेंट करंट जो कि असल में इलेक्ट्रॉनिक करंट के बराबर ही है, जो कि किसी भी बैटरी के हाई पोटेंशियल से उस बैटरी के लो पोटेंशियल की तरफ यानी कि पॉजिटिव से नेगेटिव पोटेंशियल की तरफ जो है वो मूव करता है, और ये, ये सोचा जाता है कि शायद ये पॉजिटिव चार्जेस की वजह से फ़्लो कर रहा है। इस तरह का जो करंट है उसको हम क्या कहते हैं, कन्वेंशनल करंट। तो जितनी भी हम आगे जाके कैलकुलेशंस करेंगे हम उसके अंदर कन्वेंशनल करंट को ही कंसीडर करेंगे, क्योंकि ये पहले ही रवायत से जो है वो चलता आ रहा है, और चूँकि डायरेक्शन ऑफ करंट जो है ये इम्पोर्टेंट नहीं होती, तो इसलिए चाहे आप नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ लें या पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ लें, ये चीज़ जो है वो इम्पोर्टेंट नहीं है। तो आपने जो है वो करंट की डेफिनेशन वगैरह और बाकी चीज़ें जो हैं वो याद रखनी है, और डायरेक्शन के हवाले से ये याद रखना है कि हम हर जगह पे कन्वेंशनल करंट को ही कंसीडर करेंगे।